गीली जीभ और सूखे बालों को देखकर लगता है कि जैसे इस भेड़िए की मौत हाल ही में हुई होगी, लेकिन विशेषज्ञों का कहना है कि जिस भेड़िए का ये सिर है वो आज से लगभग 40,000 साल पहले इस धरती पर विचरण करता होगा। और ये है वो जगह जहां पर भेड़िए का ये सिर मिला। रूस के साइबेरियाई इलाके yakutia में अगस्त 2018 में एक स्थानीय व्यक्ति को ये सिर मिला। ये जगह तिरख्याक नदी के किनारे पर स्थित है।
Спора пыльцу.
वालेरी प्लेतनिकोव yakutia की साइंस एकेडमी के मैमथ फौना स्टडी डिपार्टमेंट में मुख्य रिसर्चर हैं। वो कहते हैं कि ये सिर जमी हुई बर्फ की सतह के नीचे दबा था। यही वजह है कि इसका दिमाग, फर, ऊतक और यहाँ तक कि इसकी जीभ और दांत भी बिल्कुल सही सलामत हैं। उनका अनुमान है कि ये सिर भेड़ियों की ऐसी प्रजाति के बारे में संकेत करता है जो yakutia में आज से 40,000 साल पहले रहती होगी।
Потому что граф отрубили ему голову. Я думаю, это сделали эти. Находка, конечно, сама по себе уникальная, потому что
यह खोज अपने आप में बहुत ही अनोखी है, क्योंकि अब से पहले हमें भेड़ियों की खोपड़ियाँ मिली हैं, लेकिन उनमें कोई ऊतक या फर नहीं होते थे।
ранее мы находили черепа волков, как говорится, уже без всяких тканей, без шерсти. А вот это сохранило даже уши, язык.
लेकिन इस सिर में तो कान और जीभ तक मौजूद हैं।
Прекрасно сохранился мозг, кстати, который мы увидели в томограмме.
इसका दिमाग भी पूरी तरह संरक्षित है, जैसा कि हमने टोमोग्राफी के दौरान देखा था।
Поэтому находка довольно-таки <clears throat> уникальная.
ये भेड़िया शरीर के आकार के हिसाब से आज के भेड़ियों से लगभग 25% ज़्यादा बड़ा रहा होगा।
Если томограмму,
वैज्ञानिकों का मानना है कि हिमयुग के इस भेड़िए के सिर के मिलने से कुछ और अन्य खोजों का रास्ता भी साफ हो सकता है।
ну, светлая, но она как...
Камуфляж какой-то один.
Да, он такой коричневый весь.
हमारे लिए सबसे हैरानी वाली बात यह थी कि यह संभवतः भेड़ियों की अलग प्रजाति हो सकती है
Ну, для нас сюрпризом оказалось, что, возможно, это другой подвид волка, который жил в плейстоценовое время, во время мамонтов, и вымер вместе с известной какой-то фауной, мамонтовой фауной.
जो मैमथ के समय रहती थी और उन्हीं के साथ लुप्त भी हो गई और इसकी जगह भेड़ियों की नई प्रजातियों ने ली जो आज के वक्त में भी धरती पर मौजूद हैं।
Вот. А его место, его нишу занял другой подвид волка, который сейчас, ну, у нас бегает, да, вот современный волк.
ये सर हजारों साल पुराने अतीत में झांकने का मौका देता है।
Вот. У современных волков, как я знаю, что такого прямо яркого, выделенного такого желтоватого цвета нет.
आधुनिक भेड़ियों का इस तरह पीला रंग नहीं होता। यह उस इलाके के ऑक्सीकरण का नतीजा भी हो सकता है जहां पर यह मिला है।
Ну, возможно, это результат окисления от почвы, где она находилась.
रूसी वैज्ञानिक अब अत्याधुनिक टेक्नोलॉजी के जरिए इस सिर का अध्ययन कर रहे हैं। इस काम में वे जापान और स्वीडन के वैज्ञानिकों की मदद भी ले रहे हैं। लेकिन सबसे पहले इसका प्लास्टिनेशन होगा ताकि इस सिर को खराब होने या फिर सड़ने से रोका जा सके।
7 миллиметров.